84 शेत्र के काठिया मामा भिल मैदान में उपुस्तित भारत आदिवासी पार्टी के गोश्ना का रिक्रम में उपुस्तित भिल प्रदेश के तमाम आदिवासी भाईयों बहनों का मैं जोहार करता हूँ मैं अपनी बात शुरू करूँ उससे पहले मंदारे जर्टिश भाई पानोर की सदांजली में दो पंतिया कहना चाहता हूँ कि जब मैं मर जाओं कि जब मैं मर जाओं तो कुछी इस तरहा मेरी पहचान लिख देना मेरे मस्तख पर मेरे लहु से बाप लिख देना मेरे मस्तख पर मेरे लहु से बाप लिख देना जहां कहीं भी मनारे जर्टिश भाई की आत्मा मुझूद है हम नमन करते हैं उजब सात्मा को जी सात्मा ने अपनी शहादत दे करके अज भारत आदिवासी पार्टी के रुके एक बहुत बढ़े राज्मी संगठान भारत देश के सीने पर खड़ा कर दिया है जो सारे भारत के आदिवासियों के लहु और सारे भारत के आदिवासियों के खुन और पसीने की किमत इस देश पार जो कमीने लोग राज कर रहे हैं उनसे मांगेगा इसके लिए भारत आदिवासी पार्टी का यह गठन किया गया है मैं इस मंच से आगाज करना चाहता हूँ भारत आदिवासी पार्टी के लिए जगो आदिवासियो उठो इतनी नहनत करो कि पूरे देश के हर गली में हर गाव में, हर कुचे में, हर महले में और हर शेहर में एक ही नाम कुझे बाप आ गया बाप आ गया बाप आ गया आपको आरगा दिवासी पार्टी को समर्थन करके मनिपूर में हमारी महिलाओं को नंगा घुमाया गया है मनिपूर में हमारी पेहनों को गोली मारी गई है उस लहू का हिसाब मंगा है उस 56 इंच के सीने वाला जो भेक्ती दिल्ली की कुर्सी पर बेठा है उसकी आखोंगा आखे डाल करके ठूचना है कि जब आदिवसी की पेहन बेठियों की हत्या की जारी थी जब उनका प्रादकार किया जा रहा था जब उनका अंगा करके घुमाया जा रहा था तो उस समय तेरा 56 इंच का सीना सीपूड करके 26 का क्यों हो गया था ये पूछना चाहता है अभी वस लोग सबा में घुश करके 25 साल हो गए इन कमिनों को वोट देते देते 55 साल हो गए इनकी गुलामी सहन करते करते 55 साल हो गए इन लोगों की पिड़ा सहन करते करते और 55 वर्ष तर आदी वस्यों के समय धानिक अधिकारों पर लोग सबा और किसी भी विरान सबा में एक शब्द नहीं बला गया इसलिए इस तेश के अधिवस्यों ने मिल करके भारत अधिवस्य पार्टी का गठन किया है और भारत अधिवस्य पार्टी को मजबूत करके हमारे अधिवस्यों को हमारी अधिवस्य पहनों को ये बताना है कि आदिवासी इस भारत देश का मालिक ही नहीं आदिवासी इस भारत देश का बाप है और बाप की क्या ताकत होती है क्या शक्ति होती है ये हमें बताना है हमें सुप्रीम कोईटर के फ्रेशलों को लागू करवाना है कि 8% आदिवासी इस देश का मालिक है हमें को उन गुरु के सपने को पुरा करना है कि दिल्ली ममारी गादी है अमदावात ममारी कलम है कमभई ममारोती वो है पुरा देश आदिवासी का है इसके लिए मानगड़ पे 1500 आदिवासी ने अपनी कुर्बानिया दी थी उन कुर्बानियों को साकार करने का सार्थक करने का वक्ता आ गया है साथियो एक हो जाओ जागे जाओ और इस भारत के माथे पर लिख जाओ जै जहार का नारा है भारत देश से भार्दिवासी का है सबको जे जहार जे आदिवासी जे विख जे